हलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप लो प्यारे बच्चों आज हम यू मदर कानवेंट एकेडमी चैनल पर स्पी चौहान सर मैं आपको नाइन्थ कलास का एक्सरसाइज 12.1 नाइन्थ कलास का चौथा सवाल बताने जा रहा हूं चौथा और पांचवा दोनों सवाल बताओंगा चैनल पर बने रहिएगा समझ में आएगा कमेंट करिएगा नहीं समझ में आएगा उसका भी कमेंट करिएगा बताईएगा कि आपको वीडियो कैसे लगी पहला इसमें सवाल हमारा दे रखा है कि उस तिरी भूज का छेत्रफ कैसे निकालेंगे तो माला लेंगे माना तीसरी भूजा की माप एक्स संटीमीटर है ठीक है तो अब तीनों भूजाओं का हम जोड़ेंगे परिमाप निकालेंगे इसको यह जोड़ेंगे, हम एक्स का वैलू मालूम होता, तो हमारा यह मिलता, जो दे रखा 42, कितना मिलता? 42 सेंटीमीटर, अब दोनों को जोड़ दीजिए, यह होगए 28, अब प्लस एक्स, क्योंकि एक्स तो जोड़ेंगे, यह कोई संक्या नहीं है, लिख देंगे 42, फिर दे लिखेंगे, एक्स बढ़ाबर जे कि इदर फाख चंतर करेंगे, 42 कि बाद हम इसको इदर ले जाएंगे, तो प्लस था है, यह है पर प्लस लिखते हैं यहां पाएगा तो फिर प्लस यह प्लस है यहां होगा है, अब माइनस कितना होगा? 28, अब इसका वैलू निकाले यहां पहुझाएगा चार और यहां से गटाएंगे एक इतना सिंटीमिडरा है तीसरी भूजा में मिल गया अब हम निकालेंगे एस का मान निकालेंगे एस बराबर हो जाता है हमारा फर्मॉरा लिए प्लस B प्लस C जहां यह भूजाएं की नाप है बटा में टू तो हमें कटा देंगे इसको तो हमें मिलेगा 21 ऑच कमान निकाल गए अब हिरून का सुत्र यह कहता है कि अंदर रूड एस टिक है समझ में आरा ना आप लोगो एस और क्या होगा के यह as-a माइनस एप पिले कि एस माइनस बी और पिले के समा उसी यह हमारा फर्मूला का था है फिर हम आगे अल करेंगे इसको टेक है अगे अल करेंगे थो कितना हो जाए गई यह